हाई आज हम करने वाले हैं ICT के कुछ इंपॉर्टेंट टर्म साथ हम करें जो इंपॉर्टेंट रहेंगे आपकी एग्जामिनेशन पॉइंट व्यू से इससे पहले कि हम शुरू करें बता दूँगा अगर आपको PDF चाहिए लेक्ट्वर्स की और अपडेट्स चाहिए और अ शुरू होने वाली हैं तो याद अखना 10 बज़े सुभा और 4 बज़े शांग को दो स्पेशल क्लासिस डोज होंगे यहाँ पर पेपर 1 के उपर आप बिल्कुल जॉइन कर सकते हैं इसमें हम करेंगे कुछ important MCQs जो जिसके त्रू हम क्या करेंगे यहाँ पर revision करेंगे जो का पर आपको दिख रहे हैं लाँच हो चुके हैं बाकी आप फॉलो कर सकते हैं मुझे ने के अड्मी पर अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो बिल्कुल बेगी टेम यूज कर सकते हैं code 10% आपको आप मिल जाएगा प्लस और आइक दो तरह के सब्सक्रिप यानि कि अभी चार अक्तूबर को आठ बजे टाइम नोट कर लेना इंपोर्टन है आठ बजे ये टेस्ट होने वाला है और इसमें आप जीत सकते हैं प्राइस अप्टू 1,10,000 वर्थ के ठीक है तो यहाँ पर लाइफ टेस्ट रेंट करिए आप एक चांस आपको यहाँ प हमारे पास है that is your address book तो address book क्या होती है it is basically considered as a part of email software तो email software का एक पार्ट रहता है तो email में आपकी address book आपको यहाँ पर देखने को मिलती है और address book क्या है इसको आप use करते हैं to keep a record of all the email addresses of people whom one may wish to contact by email यानि कि email addresses जिन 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 लोगों के email addresses आप रखना चाहते तो कहां रखते है आप address book में रखते हैं और guys यह previous year questions में पूछा गया था कि क्या कहते हैं इसको जहां पर आप email addresses रखते हैं किसी भी email में तो address book इसको कहते हैं तो याद रखना है आपने दूसरे जो term है that is your anchor anchor मतलब एक ऐसी term है जिसको आप use करते हैं stml में stml में use की जाती है hypertext markup language जिसको हम क कहते हैं जो कि coding system रहता है आपका web pages को create करने के लिए यह भी पूछा जाता है stml के बारे में anchor क्या होता है anchor एक ऐसा destination होता है hyperlink का जिसका मतलब होता है a point in a web document to which one jump when he clicks होने hyperlink जैसे यहां पर कोई hyperlink है sttp something यहां पर कोई link है उस पे अगर आप click करते हैं तो आप directly to just page के पास पहुंचते हैं इस particular destination पे आप पहुंचते हैं उसको आप क्या कहते है anchor ठीक है इसको आपने याद अखना है important है और अगली टामात ही है animation आप सभी को पता animation क्या होता है the display of a series of images in a sequence in a computer program or on a web page to give the impression of a movement animation होता है हो image होती है उसको आप क्या कर रहे हो move कर रहे हो ठीक है that is basically animation तो आपने देखा होगा animated जो चीज़े होती है उसमें movement होती है आपकी images वेरा किया जो भी यहां पर रहता है ठीक है उसके बाद हमारे बस टाम आती है ANSI American National Standard Institute तो this is a system that specifies code in numbers for all characters सभी characters के लिए कुछ number coding यहां पर ह होती है जो की appear होती है आपके keyboard में और extended character set used in Microsoft Windows Microsoft Windows में इसको यूज करते हैं और जितने भी ASCII code यहां पर है आपने मुझे comment box में बताना इसकी full form क्या है तो इसके सारे सारे codes इसमें रहेंगा और कुछ और भी इसमें number या ANSI code जिसको हम कहते हैं American National Standard Institute तो A को यहां पर for example A को यहां पर क्या code दिया है ANSI code क्या है 065 तो इसी तरह से बाकी characters को भी दिये गए है तो आपने बताना है full form क्या है ASCII की तो यह आपको homework है ठीक है देखता हूं कितनी तयारी जो है आप लोग यहां पर कर रहे है और यह PYQ में बिलकुल आ चुका है ASCII की full form लास्ट में आपर बास आता है archive अब इंपॉर्टन तो चीज़े हैं लेकिन अभी आपको वह चीज नहीं चाहिए तो जो फाइल होती है यह आपको completely discard भी नहीं करनी है और आपने रखनी है चीज़े लेकिन अभी आपकी जुरुरत भी नहीं हो उसके ठीक है तो आर्काइब में भी स्टोर्ड और एक्स्ट अभी आपको नहीं चाहिए लेकिन इंपॉर्टन है बाद में आपको जुरुरत पढ़ सकते वो चीज़ अलग है तो completely discard भी नहीं करनी है तो इसका हम आर्काइब क्याते हैं तो यही थी आज की कुछ टर्म्स पांच इंपॉर्डन टर्म्स तो यूजी सी नेट पब्लिक इंप्स्टूशन हमारा टेलिग्राम चनल है जुरूर जोइन करिएगा और कल जो है special class मिस मत करिएगा दस बजे सुबह इसमें हम करेंगे कुछ MCQs on paper 1 कुछ important MCQs करेंगे जिसके सो हम क्या करेंगे रिवीजन करेंगे तो यह 8 classes schedule हो चुके दिन की 2 classes होंगी तो आप बिलकुल इनको जोइन कर सकते और warrior test को देना मत भूलिएगा चार अक्तूबर को है आठ वजे रात को रहेगा यह और जिसमें इतना एक लाग 10,000 के आसपास आपको प्राइस मिलने की बिलकुल जो है जहां पर chances है और बाकी updates के लिए आप बने रहिए चैनल के साथ और अगराल आप लेना चाहते हैं सब्सक्रिप्शन प्लस और आइकॉनिक दो तरह के सब्सक्रिप्शन अवेलबल है तो बेगई रन्यूस करेंगे आपको 10% डिसकाउंट भी यहां पर मिल जाए हो तो आप देख सकते हैं कोई सब याप प्राइस देख सकते हैं तो आप मिलते आप से कल सुभा 10 बजे वाली क्लास में जो की होने वाले कहां अन एक्याडमी पर तो आपको करना क्या है अन एक्याडमी आपको डाउनलूड करना है और क्लास देखने है ठीक है तो मिलते हैं गल्फ बैबै ठीक यह